अगले दिन जितना पैसा कमाया था ज़ीरो हो गया। जितना पैसा इकट्ठा हुआ था उस टाइम में सारा पैसा इकट्ठा करा और वापस stock market में लगा दिया एक कोर्स सीख। ये जो प्रीमियम है ना वो दस रुपये से सौ रुपये तो होना ही है। तो मैं बैठा रहा, मैं बैठा रहा, बैठा रहा, वो पाँच रुपये आ गया, मैं बैठा रहा, वो दो रुपये आ गया। At the end of the day वो प्रीमियम हो गया ज़ीरो। रोज़ पैसा बन रहा है, रोज़ सेटअप काम कर रहा है, नहीं लेना ट्रेड। हाय गाइस, मैं हूं Harsh Bhagat. मैं josh Talks पर आज यहाँ अपनी सिर्फ कहानी सुनाने नहीं आया, मैं आपको वो पांच बातें बताने आया हूँ जिसने मुझे एक successful trader बनाया है। तो इस वीडियो को पूरा देखना और ध्यान से देखना, क्योंकि मैं कोई कोर्स सेलर नहीं हूँ, ना ही मैं एडवाइजरी देता हूँ। तो आज मैं जो भी आपको बताने वाला हूँ वो प्योर एक्सपीरियंस होगा और सच होगा और मैं दिल से बताऊँगा। तो मैं कॉमर्स बैकग्राउंड से आता हूँ, तो हमारे कॉमर्स बैकग्राउंड के अंदर बिजनेस स्टडीज़ होता है, अकाउंट्स होता है, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसों की बातें होती थी बचपन से ही ना। मेरे को जब मैं बिजनेस स्टडीज़ में पढ़ता था कि यार शेयर्स होते हैं, कंपनीज होती है जो कि इस Share Market के अंदर इन्वेस्ट कर कर लोग करोड़पति बन जाते हैं, ठीक है। तो वहाँ से ना सिर्फ मैंने ये नहीं देखा कि यार करोड़पति बनने हैं, वहाँ से एक जज्बा आता है अकाउंट्स पढ़ने वाले को और बिजनेस स्टडीज़ को पढ़ने वाले को एक जज्बा आता है कि ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना है यार, मुझे वो दस पंद्रह हज़ार की नौकरी जो सब कर रहे हैं वो नहीं करनी। दस पंद्रह हज़ार की नौकरी मैंने फिर कर कर देखी भी कि एक्सपीरियंस तो करे ज़रा कि कैसी होती है, है ना। मैं पाँच दिन काम करने गया, छठे दिन मैंने नौकरी छोड़ दी क्योंकि पाँच दिन ट्रेनिंग थी, छठे दिन काम करवाया। जब काम करवाया तो एक दिन में छः सौ कॉल करवाए और मेरे को सैलरी जो थी वो मिल रही थी बारह हज़ार रुपये। तो यार वहाँ पे समझ आ गया कि ये तो अपने लिए नहीं बना हुआ, ठीक है। तो फिर जब मैं कॉमर्स में बिजनेस स्टडीज़ पढ़ता था तो मेरे एक सर थे, तो वो मेरे को बिजनेस स्टडीज़ पढ़ाते थे। वो मुझे शेयर्स के बारे में पढ़ाते थे कि ये कंपनी होती है, उसके अंदर इन्वेस्ट करो, करोड़पति बनोगे। तो यार मैंने सोचा यार कि सर अगर आपको ये पता है कि कंपनीज में इन्वेस्ट कर कर लोग करोड़पति बन जाते हैं, तो सर आप मुझे ये बताओ कि कैसे कर सकते हैं इन्वेस्ट, ठीक है, आप क्यों नहीं करते? तो सर ने बोला यार मेरे को तो पता ही नहीं है कि कैसे इन्वेस्ट करते हैं। तो मैंने वहाँ से सोचा यार कि अगर सर मुझे पढ़ा रहे हैं और सर को ही नहीं पता तो फिर ये कमा कौन रहा है, करोड़पति बन कौन रहा है? सिर्फ वो कुछ जो ऊपर लोग हैं, जैसे हर्षद मेहता सुना होगा आपने लोगों ने, राकेश झुनझुनवाला, सिर्फ यही लोग कमा रहे हैं क्या Share Market से? या फिर जनरल पब्लिक कमा ही नहीं पा रही, और अगर नहीं कमा पा रही तो क्यों नहीं कमा पा रही, वो मुझे जानना था, ठीक है। उससे मैंने जानना स्टार्ट करा, मैंने यूट्यूब स्टार्ट करा देखना, कि मैंने देखना स्टार्ट करा ये stock market होता क्या है, ठीक है। फिर मुझे समझ आया कि एक एक बाइनरी Trading होती है, ठीक है, बाइनरी Trading ऐप्स होते हैं। तो मैं उसके अंदर घुस गया। चलो उसके अंदर क्या था कि एक दिन में, एक दिन भी नहीं, अब वो होता ना पच्चीस दिन में पैसा डबल, वो पच्चीस दिन वाला नहीं स्कीम, एक मिनट में पैसा डबल, <laughs> ठीक है। मतलब अगर आप सच हो, आप अगर आप सही डायरेक्शन में हो, एक मिनट के बाद आपका पैसा डबल हो जाएगा अगर आप सही डायरेक्शन में हो, ठीक है। तो वो था बाइनरी Trading. अब मैं घुस गया। अब उस इलेवन ट्वेल्थ में जहाँ पर मेरा जो पॉकेट मनी थी पाँच सौ हज़ार रुपये मिलती थी महीने की, तो मैंने सोचा कि एक काम करते हैं, अब बाइनरी Trading के अंदर ना स्टार्ट करते हैं। और मुझे लग रहा है यार मेरे ना मेरे को आती है, मैंने थोड़ा बहुत यूट्यूब से सीख लिया था कि ये आपको कुछ नहीं करना, एक बॉलिंजर बैंड होता है और आपको आरएसआई होता है और मूविंग एवरेजेस होते हैं, ये थोड़े इंडिकेटर्स है, ठीक है, और पैराबॉलिक सार होता है, ये सब मैंने सीख लिया था। तो मेरे को पूरा कॉन्फिडेंस आ गया था यार अब तो मैं पैसा बना ही लूँगा, ठीक है। तो बाइनरी Trading के अंदर मैंने सोचा कि अब पैसा बनाने का दिन आ गया है, मैंने सारी अपनी पॉकेट मनी एक दो महीने की कलेक्ट करी और मैंने उसमें लगा दी। आप मानोगे नहीं, पंद्रह मिनट में मैंने वो पैसा डबल कर लिया। मैंने सच में पैसा डबल कर लिया अपना, मतलब दो चार हज़ार रुपये लगाए थे मैंने और उसको मैंने दस पंद्रह हज़ार बना दिया। पंद्रह मिनट में पैसा डबल, यानी कि फिर कैलकुलेशन हुई कि अगर पंद्रह मिनट में मैंने पैसा डबल कर लिया यानी कि दो का पाँच कर लिया है, फिर मैं एक दिन में पाँच का दस कर लूँगा, फिर दो दिन में दस का पंद्रह बीस कर लूँगा, ऐसे करते करते तो साल तक तो करोड़पति बन ही जाऊँगा, ठीक है। फिर उसके बाद घर वालों को क्या टेंशन लेने की जरूरत, पैसा तो अपना आता ही रहेगा, ठीक है। अगले दिन जितना पैसा कमाया था ज़ीरो हो गया <laughs> क्योंकि ओवर कॉन्फिडेंस था, इतने ज़्यादा ट्रेड ले लिए और वही सेम इंडिकेटर्स को यूज़ करके मैंने सारा पैसा गवा दिया। फिर मेरे को समझ नहीं आया क्या हुआ। फिर मैंने लेकिन क्या हुआ, एक साल भी नहीं, डेढ़ साल भी नहीं, दो साल लगातार हर महीने की पॉकेट मनी सेव कर कर उसके अंदर डाला और दो साल लगातार लॉस करा उस बाइनरी Trading ऐप के अंदर, ठीक है। <laughs> उसके बाद मेरे को समझ आया कि आर्टिकल्स पढ़ना स्टार्ट करा उसके बारे में कि ये मेरा लॉस क्यों हो रहा है, अगर यहाँ पे लोग करोड़पति बन रहे हैं तो मेरा लॉस क्यों हो रहा है। फिर वहाँ से आर्टिकल आया कि वो ऐप जो है वो Scam है, तो मैंने मान लिया Scam है, क्योंकि मेरा तो लॉस हो रहा था ना, तो मैंने मान लिया Scam ही होएगा तभी लॉस हो रहा है मेरा। तो वो नहीं समझा मैंने मेरा प्रॉफिट भी तो हुआ था, ठीक है, नहीं लॉस हुआ इसलिए वो Scam है क्योंकि मेरा लॉस हो रहा है, ठीक है। वहाँ से मैंने समझा Scam है, चलो इसको छोड़ दो। फिर मैंने वापस सर्च करना स्टार्ट करा कि चलो ये Scam है ना, लेकिन लोग तो करोड़पति बनते हैं, देखो भाई साफ सीधी बात है ना, तो अब कहाँ बनते हैं वो ढूंढूंगा मैं, ठीक है। तो फिर वहाँ से मेरे को समझ आया कि इंडियन stock market एक चीज़ है, ठीक है। इंडियन stock market के अंदर पैसा बनता है, फ्यूचर एंड ऑप्शंस के अंदर पैसा बनता है, शेयर खरीदो और अच्छे दाम पे बेच दो तो पैसा बनता है, ठीक है। तो वहाँ से फ्यूचर एंड ऑप्शन के बारे में पता चला, बैंक निफ्टी निफ्टी होती है कि यहाँ पर एक दिन के अंदर पैसा डबल होता है। मैंने बोला चलो ठीक है, एक मिनट वाला पैसा डबल तो हुआ नहीं मेरा, क्या पता एक दिन में पैसा डबल हो जाए, तो मैं बैंक निफ्टी निफ्टी में आ गया, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ कि अब इसके अंदर ना सबसे पहला लेसन जो मैंने आपको बोला है, पांच चीज़ें आपको बताने वाला हूँ, इसके अंदर सबसे पहला लेसन जो मैंने अपना इस जर्नी से सीखा, इस सिचुएशन से सीखा कि आपको किसी भी लाइन में, चाहे वो कोई भी लाइन हो, नॉट इन stock market, कोई भी लाइन हो, आपको बेसिक से लेकर एडवांस तक नॉलेज होनी चाहिए। अगर बिना नॉलेज के किसी भी profession में घुसोगे तो आप ज़ीरो ही होगे, ठीक है। तो यहाँ से एक किस्सा सुनाता हूँ, आपको समझ आएगा मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, ठीक है। ऑप्शंस के अंदर घुसा, ऑप्शन के अंदर घुसा तो समझ आया कि ऑप्शन एक ऐसी चीज़ है कि यहाँ से दस रुपये से ये सौ भी जा सकती है, दो सौ भी जा सकती है, पाँच सौ भी जा सकती है, ठीक है। तो मैंने सीख कर यूट्यूब पे stock market के कोर्सेज वगैरह सीखे, लोगों से मैंने सीखना स्टार्ट करा और बहुत सारे लोगों से मैंने बहुत सारा ज्ञान लिया ऑप्शंस के बारे में, फ्यूचर एंड ऑप्शन के बारे में, बैंक निफ्टी निफ्टी के बारे में।
उसके बाद एक दिन मैं ट्रेडिंग करने बैठ गया। अब जो पॉकेट मनी, ऑब्वियसली मेरे को तो पॉकेट मनी मिलती थी, ठीक है, लेकिन अब पॉकेट मनी से मेरा काम हो नहीं रहा था क्योंकि वो पाँच सौ हज़ार रुपये मुझे करोड़पति नहीं बना सकता था, ठीक है। फिर मैंने एक जॉब स्टार्ट करी, तीन हज़ार रुपये ग्राफिक डिज़ाइनिंग की जॉब, क्योंकि मैं घर से नहीं मांग सकता था पैसे, कब तक माँगता, मैं ट्वेल्थ कंप्लीट हो चुकी थी मेरी। थोड़ा टाइम कर भी लिया, थोड़ा बहुत पैसा इकट्ठा कर लिया, लेकिन समझ आ गया यार ये मेरे मतलब की नहीं है, छोड़ दी। फिर एक जॉब में गया, वो भी छोड़ दी। फिर एक बिजनेस स्टार्ट करा, कंसल्टेंसी फर्म, वो भी छोड़ दिया। समझ नहीं आ रहा था, मन ही नहीं लग रहा था। अगर पैसा भी कमाना है तो उसमें कमाऊंगा ना जिसमें मन लग रहा है। अब फिर मेरे को एक चीज़ तो समझ आ गई थी यार कि stock market के अलावा मेरा मन किसी में लग ही नहीं रहा, तो अब मुझे काम करना है ना वो stock market में करना है। तो मैंने जितना पैसा इकट्ठा हुआ था उस टाइम में सारा पैसा इकट्ठा करा और वापस stock market में लगा दिया एक कोर्स सीख, ठीक है। कोर्स में मैंने सीखा था, सब कुछ सीख लिया, मेरे को पूरा कॉन्फिडेंस आ गया था। इतना टाइम हो गया, दो ढाई साल हो गया, मेरे को इतनी नॉलेज तो आई गई है, यूट्यूब पे सीख लिया, इतने सारे कोर्सेज में सीख लिया stock market के बारे में, तो अब मुझे पूरा ज्ञान है, ठीक है। तो उस दिन जो किस्सा हुआ, और वो मैं अपने आप को बोलता हूँ यार इससे बड़ा बेवकूफ़ी किसी की मतलब हो ही नहीं सकती, मतलब इससे बड़ा डम इंसान जिस दिन जो उस जो उस दिन मैं था उससे बड़ा डम इंसान कोई नहीं हो सकता। मैंने ऑप्शंस के अंदर ट्रेडिंग स्टार्ट की, ठीक है, और बाय लक बाय चांस उस दिन एक्सपायरी थी, ठीक है। मैंने एक प्रीमियम लिया, ठीक है, दस रुपया पंद्रह रुपये का प्रीमियम था, तो मैंने प्रीमियम लिया। <clears throat> अब मैं बैठा हूँ, अब मुझे पता है यार स्टॉक्स ये जो प्रीमियम है ना वो दस रुपये से सौ रुपये तो होना ही है। तो मैं बैठा रहा, मैं बैठा रहा, बैठा रहा, वो पाँच रुपये आ गया, मैं बैठा रहा, वो दो रुपये आ गया। At the end of the day वो प्रीमियम हो गया ज़ीरो, और मुझे समझ नहीं आया ये बढ़ा क्यों नहीं। फिर बाद में जब मैंने रिसर्च करी तो उस दिन एक्सपायरी थी और मुझे समझ आया कि प्रीमियम भी ज़ीरो होते हैं एक्सपायरी वाले दिन ऑप्शंस के अंदर। तो ये आपका लेसन नंबर वन था कि आपको किसी भी लाइन में घुसने से पहले आपको बेसिक नॉलेज उस लाइन की होनी चाहिए। ये बिल्कुल बेसिक था कि एक्सपायरी वाले दिन एक ऑप्शन ज़ीरो होता है, राइट। लेकिन मुझे ये भी नहीं पता था क्योंकि मैं तो ओवर कॉन्फिडेंस था ना कि यार मेरे को इंडिकेटर्स आ गए हैं, मेरे को मार्केट के बारे में पूरा ज्ञान आ गया है। लेकिन आपको सच बताऊं, मार्केट के बारे में आज तक किसी को भी पूरा ज्ञान नहीं आया। तो आप जितना सीखोगे उतना अच्छा है, और एटलीस्ट आप बेसिक्स तो आप करो, उसके बाद ट्रेडिंग के अंदर घुसो। तो अब इस गलती के बाद मुझे एक चीज़ समझ आ गई, नॉलेज तो लेनी है भाई। मैंने नॉलेज ली, ठीक है, लेकिन मेरे को ये समझ आ गया था यार जिससे मैं सीख रहा हूँ ना, जो मैं यूट्यूब पर ढूंढ रहा हूँ, कोर्सेज वगैरह कर रहा हूँ, उससे तो मेरे को नॉलेज आनी नहीं है। अगर मेरे को सच में किसी से सीखना है तो मेरे को उस इंसान से सीखना होगा जो सही में ट्रेडिंग से पैसा कमाता है, ट्रेनिंग से नहीं, ठीक है। तो ट्रेनिंग वाले तो मैं सब कुछ सीख कर खुद का भी पैसा गंवा दिया, और ये भी समझ आ गया था कि भाई वो ट्रेनिंग वाले हैं ना, उनका खुद का भी नहीं बन रहा, तभी वो ट्रेनिंग दे रहे हैं, ठीक है। तो जो नॉलेज वो देते थे वो मेरे किसी काम की नहीं थी, ठीक है। तो मेरे को एक चीज़ समझ आ गई, मेरे को एक ऐसे ट्रेडर की तलाश है यार कि जो सच में ट्रेडिंग से पैसा कमाता हो। मैं बहुत घूमा, फिर उसके बाद मुंबई गया, उसके बाद बहुत जगह मैं इंडिया के अंदर घूमा। उसके बाद मेरे को एक इंसान मिला जो मेरे मेंटर है, और सही बताऊं वो सिर्फ मेरे मेंटर नहीं है, मैं उनको सच में अपना बड़ा भाई मानता हूँ, ठीक है, पंकज भारद्वाज। इन्होंने सिर्फ मेरे को ट्रेडिंग में नहीं, मेरे को लाइफ में भी सिखाया कि हर्ष, कि पैसा कमाना इंपॉर्टेंट नहीं है, पैसे से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपके आपके अंदर कॉन्फिडेंस कितना है, आपकी नॉलेज कितनी है, ठीक है, आपके आप किसी के साथ कैसा बिहेव करते हो, आप खुद कैसे हो, एक अच्छे इंसान हो या नहीं हो। तो वहाँ से सेकंड पॉइंट आज का है फॉलो ओनली वन सेटअप। तो भाई ने मुझे एक चीज़ समझाई कि यार हर्ष, तेरे को बताऊँ एक चीज़, इस मार्केट में पैसा कौन कमाता है? इस मार्केट में वो पैसा नहीं कमाता जिसके पास दस सेटअप है। इस मार्केट में वो पैसा कमाता है जिसके पास एक ही सेटअप है, लेकिन उस एक सेटअप पे उसने दस हज़ार ट्रेड लिए हुए हैं, ठीक है। अगर आपने दस सेटअप पे बहुत सारे ट्रेड लिए हैं तो आपको यही समझ नहीं आएगा कि कौन सा सेटअप कब यूज़ करना है। लेकिन अगर आपके पास सिर्फ एक सेटअप है, सिर्फ एक सेटअप, उस सेटअप के अंदर भी आपके पास क्या होना चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ। आपके पास ऐसा सेटअप होना चाहिए जिसके अंदर रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो बहुत ज़्यादा है, like one is to three minimum, one is to three minimum है। अगर आपका ये भी है ना, तो अगर आपके दस में से पाँच ट्रेड भी, यानी कि फिफ्टी परसेंट एक्यूरेसी भी है आपकी, तो भी आप stock market से पैसा कमा कर जाओगे। stock market आपको क्या लगता है, आपको कैसा पैसा बनेगा? मैं आपको यहाँ पर ना ऐसा नहीं ज्ञान नहीं देने वाला कि आप वो कर लोगे वो कर लोगे पैसा बन जाएगा, मैं आपको पूरे फैक्ट्स बताने वाला हूँ, ठीक है। stock market में यहाँ पर खड़े होकर मैं आपके आपको फैक्ट्स बताता हूँ, आप मुझे बताओ अगर मैं गलत हूँ तो, आप कमेंट करना अगर मैं गलत हूँ तो, ठीक है। stock market में पैसा कमाना है, दस में से अगर पांच ट्रेड, लोग बोलते हैं ना अस्सी परसेंट नाइन्टी परसेंट की एक्यूरेसी होनी चाहिए, मैं बोलता हूँ पचास परसेंट की होनी चाहिए, ठीक है। वन इज टू थ्री का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो होना चाहिए। दस में से अगर आपके पांच ट्रेड नहीं चले तो कितना गया? पांच रुपये, पांच रुपये गया, one is one trade, one rupees per trade का रिस्क और एक रुपये एक ट्रेड का रिस्क और पांच ट्रेड के अनुसार हमारे पांच रुपये गए। लेकिन जब हमारे पांच जो सही हो गए उसमें अगर हमारे तीन रुपये आ रहे हैं तो हमारे सही होने पे कितने आए? पंद्रह रुपये। यानी कि अगर प्रॉफिट होगा तो पंद्रह का, लॉस होगा तो पाँच का। तो क्या आपको अस्सी नाइन्टी परसेंट की एक्यूरेसी चाहिए पैसा कमाने के लिए, जब आपके लॉस का आप तीन गुना कमा रहे हो, है ना? आपको Share Market में क्या चाहिए? आपको अस्सी परसेंट एक्यूरेसी चाहिए या फिर पैसा कमाना है? आप पहले ये अपने अंदर दिमाग के अंदर घुसा लो। अगर पैसा कमाना है ना, एक सेटअप चुनो, ठीक है। अब एक सेटअप के अंदर आपको क्या देखना है? चार पहलू, ठीक है। चार पहलू क्या? आपका सेटअप अप ट्रेंड में कैसे काम करता है, डाउन ट्रेंड में कैसे काम करता है, साइडवेज में कैसे काम करता है, और जब वो काम नहीं करता तो वो क्या करता है। जब आपका सेटअप नहीं काम कर रहा, लोग छोड़ देते हैं सेटअप को। लोग दस सेटअप की तरफ क्यों जाते हैं? पहला सेटअप करा, छोड़ दिया क्योंकि लॉस हो रहा था, दस ट्रेड में नहीं मारे, टोटल लॉस हो रहा था, छोड़ दिया। दूसरा सेटअप करा, छोड़ दिया। तीसरा सेटअप करा, छोड़ दिया। भाई मैं आपको बोल रहा हूँ, एक सेटअप पे चार पहलू लगा लो, आपकी पूरी लाइफ सक्सेसफुल हो जाएगी। और मैं सिर्फ आपको ये, सिर्फ मैं आपको Trading के बारे में नहीं बोल रहा, आप ये चार पहलू अपनी लाइफ की पूरी हर जगह लगा लो, ठीक है। चार पहलू, आपकी लाइफ जब आप ट्रेंड में जा रही है तो आप क्या सोच रहे हो, यानी कि जब आप अच्छा खासा कमा रहे हो तो आपके माइंडसेट अलग होगा। जब आप डाउन ट्रेंड में जा रहे हो, यानी कि आप जब आपका पैसा जा रहा है आपकी जेब से, आप लॉस में जा रहे हो, तो आप कैसा काम कर रहे हो, आपका माइंड क्या है, ठीक है। Trading एक माइंड का गेम है, Trading आपका वो गेम नहीं है पैसों का गेम। Trading जो stock market चलती है वो किससे चलती है आपके हिसाब से? आपके हिसाब से पैसों से चलती है। लोग बोलते हैं ना पैसा ऑपरेटर चलाता है, ऑपरेटर चलाता है माइंडसेट, ऑपरेटर चलाता है हमारा Trading. ऑपरेटर नहीं चलाता, आप ही हो जो चलाते हो stock market को। वो कैसे चलाते हो बताऊँ? आपका डर, आपका लालच, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लोग देखते हैं ना, मैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस नहीं देखता, मैं ये देखता हूँ लोग लालची कहाँ हो रहे हैं।
लोग डर कहाँ रहे हैं? जहाँ लोग डरेंगे वहीं बाइंग आएगी, जहाँ लोग लालची होएंगे वहीं सेलिंग आएगी, और वही आपका सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस भी बनेगा। तो आज का third point, be a discipline trader. Stock market के अंदर अगर आपको पैसा बनाना है तो आपको सबसे पहले नॉलेज, सेटअप से भी इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप खुद को डेवलप करो। आपके सेटअप से पहले अपने आप को डेवलप करो, आप एक डिसिप्लिन trader बनो। डिसिप्लिन trader कैसे होता है, मैं आपको कुछ एक चीज़ें बताता हूँ। जैसे कि आप जब Trading स्टार्ट करते हो, यानी कि नौ पंद्रह पे मार्केट खुलती है, आपका टाइम है नौ पंद्रह पे आप जाकर बैठते हो, ठीक है। नौ पंद्रह पे अगर आप बैठते हो तो नौ पंद्रह पे आप उससे पहले क्या क्या करते हो? लेट से अगर आप छः बजे उठते हो, छः बजे उठते हो, सात बजे तक आप एक्सरसाइज करते हो। एक्सरसाइज करने के बाद आप फ्रेश होते हो, खाना ब्रेकफास्ट करते हो, देन उसके बाद पूजा वगैरह कर कर आप ट्रेडिंग डेस्क पे बैठते हो। तो आपको एक चीज़ समझनी है कि अगर आप ये चीज़ कर रहे हो छः बजे से लेकर नौ बजे तक हर रोज़, अगर आप ये कर पा रहे हो तो you are a discipline trader, ठीक है। पहला पॉइंट है डिसिप्लिन trader का, ये पूरा नहीं है डिसिप्लिन trader. पहला पॉइंट, अगर आप ये कर रहे हो डिसिप्लिन trader है। अगर आप डिसिप्लिन पर्सन हो तभी वो चीज़ आपकी Trading के अंदर भी आएगी। कैसे, वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आपकी लाइफ में आप डिसिप्लिन फॉलो करते हो तो आपकी Trading में आएगा, आप डिसिप्लिन तरीके से सेटअप को फॉलो करोगे, ठीक है। तो जो मैंने बताया ना सेकंड पॉइंट कि setup, only follow one setup, उसको फॉलो कैसे करोगे, ठीक है, उसको फॉलो कैसे करोगे? डिसिप्लिन बनकर। एक टारगेट होगा आपका, एक आपकी एंट्री प्राइस होगा। एंट्री प्राइस पे आपको एंटर होना है, टारगेट पर ही एग्जिट करना है और स्टॉप लॉस पर ही एग्जिट करना है। ये होता है एक डिसिप्लिन। अगर आपने सौ ट्रेड लिए, सौ ट्रेड लेने के बाद अगर आपने डिसिप्लिन से सौ ट्रेड लिए तो आपको प्रॉफिट बनाने से कोई भी नहीं रोक सकता। तो stock market के अंदर अगर आपको पैसा बनाना है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा पैसा कौन बनाता है पता है? जो सबसे ज़्यादा डिसिप्लिन होता है, ठीक है। एल्गोस बोलते हैं ना लोग, पैसा कमाती है। एल्गो पैसा क्यों कमाती है? एल्गो Trading आजकल चल रही है, वो पैसा क्यों कमाती है? जो बड़े बड़े एल्गोस चल रहे हैं वो इसलिए इसलिए पैसा बनाती है क्योंकि उनके अंदर कुछ इमोशंस ही नहीं है, वो प्रॉपर डिसिप्लिन है उनके अंदर, जो उनको बोल दिया वो वो करेंगे। वैसे ही आपको बनना है, आपके पास एल्गो Trading नहीं है, लेकिन आपको वैसा डिसिप्लिन पर्सन बनना है कि आप वही सेटअप को यूज़ करोगे, वही एक एंट्री, टारगेट और स्टॉप लॉस रहेगा। तभी सौ ट्रेड के बाद आपको समझ आएगा मेरी बात। सौ ट्रेड कर लिए ना, उसके बाद आप ही यहाँ पर आकर बोलोगे कि यार आप सच बोल रहे थे भाई, और मैं आज successful trader बन चुका हूँ। तो आपको तीन पॉइंट में मैंने कुछ आपको नॉलेज दे दी कि आपको ये समझ आ गया कि आपको trader बनना है तो आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, आपको ये समझ आ गया कि आपको एक सेटअप यूज़ करना है, आपको ये समझ आ गया कि आपको डिसिप्लिन बनना है। लेकिन इसके बाद, अगर इसके बाद भी आपका पैसा नहीं बन रहा तो क्या करना है, है ना। फिर यहाँ पर आती है मेरा एक और किस्सा, ठीक है। तो मैं किस्से से आपको समझाऊंगा कि मैंने क्या गलती करी थी और फिर आपको उसको कैसे सुधारना है, ठीक है। मेरे मेंटर ने मेरे को एक अकाउंट दिया, ठीक है। अकाउंट में क्या हुआ, लाइव Trading करने के लिए बोला मेरे को कि हर्ष तू अगर सीख गया ना, जो मैं बोलता था कि यार भाई मेरे को सब कुछ आ गया, अब आपने मेरे को सही में सिखा दिया, मुझे समझ आ गया कि मार्केट कैसे वर्क कर दिया है, क्योंकि यार इतने सालों से तो मैं कर ही रहा था, अब मेरे को एक सेटअप चाहिए था बढ़िया, अब भाई ने वो भी सिखा दिया मेरे को, तो अब मेरे को और क्या चाहिए, है ना। तो अब मैं वो सीख गया था। अब मैंने बोला भाई मैं करूँगा Trading, ठीक है, अब मैं पैसा कमाऊँगा, ठीक है। तो उन्होंने बोला चल एक काम कर, तू खुद रिस्क मत ले, तू मेरा एक छोटा सा अकाउंट ले ले, बीस पच्चीस हज़ार डालकर उन्होंने दे दिए।
ठीक है। मैंने उसको एक महीने के अंदर अकाउंट को ज़ीरो कर दिया, ठीक है। और इस ज़ीरो करने के बाद मेरे को भाई ने पता क्या बोला कि हर्ष मेरे को एक चीज़ का खुशी है कि तूने ज़ीरो करा है ज़रूर, ठीक है, लेकिन तूने ज़ीरो करने में एक महीना लगा दिया, <laughs> ठीक है। वो एक महीना इसलिए लगा क्योंकि मैं लॉस तो कर रहा था, लेकिन मैं कैलकुलेटेड लॉस कर रहा था, एक मैं छोटे-छोटे लॉस कर रहा था। इसलिए भी लॉस हुआ क्योंकि कैपिटल छोटी थी तो ब्रोकरेज ही ज़्यादा आ रही थी मेरी, जितना मेरा प्रॉफिट नहीं होता था, जितना मेरा लॉस नहीं होता था, उससे ज़्यादा मेरी ब्रोकरेज बन रही थी, ठीक है। तो क्योंकि मल्टीपल ट्रेड्स ले लेता था कभी-कभी। तो वहाँ से जो चौथा पॉइंट है वो है फाइंड योर लॉसेस, कि अगर आपको लॉस हो रहा है तो वो क्यों हो रहा है, ठीक है। वहाँ से मुझे समझ आया कि यार जब भी मैं सही होता हूँ ना तो मैं बहुत सही होता हूँ, मैं बड़ा पैसा बनाता हूँ, मैं एक लॉट से तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार बनाता हूँ। लेकिन जब मैं गलत होना ना जिस दिन, उस दिन मैं एक बार गलत नहीं होता, उस बार, उस दिन मैं पाँच बार गलत होता हूँ, मैं दस बार गलत होता हूँ, क्योंकि यानी कि उस दिन मैं पाँच बार गलत होता हूँ, उस दिन मैं दस बार गलत होता हूँ, यानी कि उस दिन मैं ओवर Trading कर देता हूँ। क्योंकि वहाँ पर क्या इमोशन आता है, I am confident person, I am a very knowledgeable person, I am a knowledgeable trader, और इतना टाइम हो गया यार मेरा लॉस कैसे हो रहा है, मेरा लॉस कैसे हो सकता है, भाई का सेटअप भी सीख लिया, अब कैसे लॉस हो रहा है मेरा। तो उस चक्कर में भाई मेरा एक ट्रेड लॉस हुआ ना, अगले में पैसा बनाऊंगा, अगले में मैं रिकवर कर दूंगा सारा। लेकिन आपको समझ आनी चाहिए एक बात कि अगर आपका एक दिन में दो से ज़्यादा स्टॉप लॉस हो गया है, यानी कि उस दिन मार्केट आपको तीसरे में भी शायद पैसा ना दे, तो इससे अच्छा उस दिन बंद करो और आराम से अगले दिन ट्रेड करने आना। क्या पता उस दिन मार्केट ही ख़राब हो, क्या पता आपके सेटअप उस दिन काम ही ना करे पूरे दिन। तो ये जो मेरी गलती है, फाइंड योर लॉसेस, आप अपना भी फाइंड योर लॉसेस, ठीक है। अपनी गलतियां ढूंढो, अपनी Trading जो पी एन एल है उसका पूरा रिपोर्ट बनाओ, अपना एक जर्नल बनाओ कि मैंने जब भी लॉस करा है मैंने वो क्यों किया है, प्रॉफिट किया है वो तो ठीक है, वो तो आपको लिखना ही है, लेकिन जब मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो लॉस है। अगर आपको अपना लॉस ही पता चल गया यार तो प्रॉफिट नहीं होगा, क्योंकि प्रॉफिट तो आपका जिस दिन जब आपका प्रॉफिट हो रहा है तो, तो हो ही रहा है, लेकिन जब आपका लॉस हो रहा है, अगर आपको लॉस भी पता चल गया कि क्यों हो रहा है, nothing will stop you for making money. तो आज का आखिरी पॉइंट है do not trade. Do not trade मतलब यार इतना समझा दिया, डिसिप्लिन ट्रेडर बन जाओ और सेटअप फॉलो कर लो और नॉलेज ले लो और बी फाइंड योर लॉसेस, उसके बाद बोल रहा है भाई डू नॉट ट्रेड, इतना समझाने के बाद ट्रेड ही मत कर, <laughs> तो क्या करे, है ना। तो इसका मैं मतलब समझाता हूँ आपको। क्या है कि Trading के अंदर ये नहीं है कि आपको रोज़ ट्रेड करनी है, ठीक है, रोज़ ट्रेड नहीं करना। आपको रोज़ रोज़ ट्रेड करोगे तो आपकी साइकोलॉजी ख़राब होएगी, ठीक है। आपको रोज़ रोज़ मार्केट के अंदर आपको क्या लगता है रोज़ रोज़ Trading की अपॉर्चुनिटीज़ आती है? असली बात बताऊं तो मार्केट के अंदर सत्तर अस्सी दिन ही होते हैं पूरे तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर से जिस दिन ब-, अच्छा पैसा बनता है। क्योंकि आपको एक और चीज़ बताता हूँ मैं, अगर आपको मार्केट से पैसा बनाना है तो स्कैल्पिंग से दूर रहो भाई, ठीक है। स्कैल्पिंग जो आजकल लोग बोल रहे हैं ना, पंद्रह सेकंड में पैसा डबल, तीस सेकंड में पैसा डबल, एक मिनट में पैसा डबल। यार देखो मैंने आपको स्टार्टिंग से बता दिया, मेरी जर्नी वैसी स्कैल्पिंग से स्टार्ट हुई थी, है ना, एक मिनट से पैसा डबल। तो मैं यहाँ पर हूँ आपके सामने लॉस करने के बाद आपको एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, है ना। तो ऐसा नहीं है मैं स्कैल्पर्स को बुरा बोल रहा हूँ, मैं तो अपनी जर्नी से अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ, है ना।
तो स्कैल्पिंग से दूर रहो, स्कैल्पिंग से दूर रहो। उसका मतलब क्या है कि आप वैसा Trader नहीं हो, आपका माइंडसेट वैसा नहीं है, आपको 10-15 साल का एक्सपीरियंस नहीं है, आपको ट्रेंड प्लेयर बनना है। ट्रेंड को पकड़ना आसान है, स्कैल्पिंग करना मुश्किल है, ठीक है। ट्रेंड को पकड़ना आसान तब है जब आप अच्छे से मार्केट को ऑब्जर्व करो, ठीक है, एक सेटअप पे काम करो, ट्रेंड को समझना, समझने की कोशिश करो। और वो कब समझोगे? जब आप ट्रेड नहीं करोगे। आप ट्रेड के अंदर हो अगर, तो आप कभी भी मार्केट को नहीं समझ सकते। ये मेरी बात को समझ लो। आपको पहले बिना ट्रेड करे मार्केट को ऑब्जर्व करना है, मार्केट को देखना है कि मेरे सेटअप में तो आया है, मैंने ट्रेड नहीं लेना, लेकिन एक महीना, एक महीना बैठकर सिर्फ रोज देखो, अपने आप को कंट्रोल करो, क्योंकि जो वो इमोशन कंट्रोल है ना, मार्केट के अंदर सबसे ज़्यादा लॉस आपको वो इमोशन ही करवाता है, तो आपको उसको कंट्रोल करना है, ठीक है। अगर आपने उसको कंट्रोल कर लिया ना तो आपको पैसा बनाने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो आपको इमोशन को कंट्रोल कैसे करना है, एक महीना मार्केट को देखो, ऑब्जर्व करो, सेटअप में ट्रेड आ रहा है नहीं लेना, आपको सिर्फ ऑब्जर्व करना है। रोज पैसा बन रहा है, रोज सेटअप काम कर रहा है, नहीं लेना ट्रेड, एक महीना ट्रेड नहीं लेना। एक महीना ट्रेड नहीं लोगे ना, उसके बाद आपको इतना समझ आ जाएगा कि market, how market really works. Trade के अंदर बैठकर कोई मार्केट को ऑब्जर्व नहीं कर सकता। ट्रेड के अंदर बैठकर पता है क्या ऑब्जर्व होता है? पी एन एल स्टेटमेंट, कितना पैसा बढ़ रहा है और कितना पैसा कम हो रहा है। चार्ट भी समझ आने बंद हो जाएंगे जब आप ट्रेड के अंदर घुसते हो ना, चार्ट दिखने ही बंद हो जाएंगे। उसके बाद आपको सिर्फ दिखेगा पैसा कितना आ रहा है, ठीक है। तो अगर आपको सच में सीखना है ना, पहले सीख लो फिर पैसा बना लेना। अगर आप पैसा पहले, पहले बनाने आओगे तो आपको सीखा, सीखने को भी नहीं मिलेगा, क्योंकि उससे पहले तो आप निकल ही जाओगे ना कैपिटल वाइप आउट करके, है ना। तो अगर आपको कैपिटल वाइप आउट नहीं करनी, पैसा बनाना है तो पहले पैसा सीख लो बनाना, उसके बाद आप आकर उसको कंटिन्यू रखो। तो I hope मेरी जर्नी से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। मेरे छः साल के एक्सपीरियंस के अंदर जो मैंने गलतियां करी, मैंने आपको सारी चीज़ें बताई है। मैं होप करता हूँ, मैं प्रे करता हूँ आप सबके लिए, जो आप आज तक, जो अभी तक मेरी वीडियो देख रहे हो, मैं आप सबके लिए प्रे करता हूँ आप एक successful trader बनो अपनी लाइफ के अंदर, आप भी यहाँ आओ josh Talks में।
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।